हेलो एवरीवन तो आज हम संख्या पद्धति के बारे में पढ़ेंगे, नेचुरल सिस्टम के बारे में और संख्याओं की पहचान करेंगे। सबसे पहले हमारे पास है प्राकृतिक संख्याएँ, यानी कि नेचुरल नंबर्स। जो भी गिनती की संख्याएँ होती हैं, उन्हें हम प्राकृतिक संख्याएँ कहते हैं। गिनती की संख्याओं को, यानी कि काउंटिंग नंबर्स को हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच और अनंत तक। एक से शुरू होने वाली जो भी हम गिनती लिखते हैं, वो नेचुरल नंबर्स होते हैं, प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं। उसके बाद है पूर्ण संख्याएँ, होल नंबर्स। प्राकृतिक संख्याओं के साथ शून्य मिलाने पर प्राप्त संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ कहलाती है। जब हम इन नेचुरल नंबर्स में ज़ीरो लगा देते हैं, जो कि हमारे एक से शुरू होती है नेचुरल नंबर्स, जब हम उसके आगे ज़ीरो लगाते हैं तो वो पूर्ण संख्याएँ बन जाती है। तो ज़ीरो से शुरू होने वाली संख्याओं को हम पूर्ण संख्याएँ कहते हैं और ये अनंत तक रहती है। उसके बाद है पूर्णांक, जिन्हें हम इंटीजर्स कहते हैं। पूर्ण संख्याओं के साथ ऋणात्मक संख्याओं को मिलाने पर प्राप्त संख्याएँ पूर्णांक कहलाती है, यानी कि इंटीजर्स कहलाती है। जैसे पूर्ण संख्याएँ ज़ीरो से शुरू हुई थी, ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जब इसके आगे पहले हमने माइनस की जो नंबर्स है, माइनस वाले जो नंबर्स है, जब वो लगा देते हैं तो वो हमारे पास फिर ये पूरा जो नंबर सिस्टम बनेगा वो पूर्णांक कहलाएँगे। जैसे आप देख रहे हैं कि ज़ीरो से पहले यहाँ पर ऋणात्मक संख्या यानी कि नेगेटिव नंबर्स है और ज़ीरो के बाद जो संख्याएँ आ रही है वो धनात्मक संख्याएँ हैं। तो धन पूर्णांक जो पॉजिटिव नंबर्स होते हैं जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच और ऋण पूर्णांक जो माइनस वाली जो संख्याएँ होती हैं उन्हें हम ऋण पूर्णांक कहलाते हैं।